एक बार पुनः से the online English YouTube channel आप सभी का स्वागत करता है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग याद करेंगे दस नए वर्ड्स, वो भी एक इजी ट्रिक के माध्यम से। जैसा कि आप जानते हैं, हमारी पिछली वीडियोज की तरह इस वीडियो में भी आपको कुछ भी रटना नहीं है, बस ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखना है और मुझे उम्मीद है कि ये सब आपको काफ़ी आसानी से याद हो जाएंगे। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो का फर्स्ट वर्ड है स्टाउट। स्टाउट यह एक एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग है फोटली फैट या फिर मोटा, ठीक है। स्टाउट का मतलब है फोटली फैट या फिर मोटा, ठीक है। अब इसको याद कैसे करेंगे? स्टाउट को ध्यान से देखने से पता चलता है इसमें छुपा है स्टमक आउट, ठीक है। हम किसी व्यक्ति के लिए बोल रहे हैं कि वो इतना ज़्यादा स्टाउट है, यानी कि इतना ज़्यादा फैट है, इतना ज़्यादा मोटा है कि उसका जो स्टमक है वो क्या है, आउट है, यानी कि बाहर है, ठीक है। तो स्टाउट शब्द से हमने निकाल लिया स्टमक आउट, और जिस व्यक्ति का स्टमक काफ़ी ज़्यादा आउट हो वो क्या होगा, वो स्टाउट होगा, यानी कि पोटली होगा, फैट होगा, मोटा होगा, ठीक है। तो स्टाउट का मतलब है पोटली, फैट या फिर मोटा। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है असेल। असेल इसका मतलब है अटैक या फिर आक्रमण करना, ठीक है। असेल एक वर्ब है और इसका मीनिंग है अटैक यानी कि आक्रमण करना। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे। असेल यानी कि साउंड्स लाइक मिसाइल, असेल यानी कि मिसाइल, और मिसाइल किस काम आती है? मिसाइल जो है वो असेल के काम आती है, यानी कि अटैक करने के काम आती है, आक्रमण करने के काम आती है, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हैं असेल शब्द से हमने निकाल लिया मिसाइल, और मिसाइल किस काम के लिए यूज की जाती है? असेल के लिए, यानी कि अटैक के लिए, आक्रमण करने के लिए, ठीक है। तो असेल का मतलब है अटैक या फिर आक्रमण करना। बात करेंगे अगले वर्ड की। अगला वर्ड है एड्रॉइट। एड्रॉइट यह एक एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग है स्किलफुल यानी कि दक्ष या फिर निपुण, ठीक है। एड्रॉइट का मतलब है दक्ष या फिर निपुण। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे। एड्रॉइट यानी कि एंड्रॉयड, एड्रॉइट यानी कि एंड्रॉयड, और एंड्रॉयड जिसने भी बनाया, आप कल्पना करिए कि एंड्रॉयड जिसने भी बनाया वो क्या था, एड्रॉयड था, यानी कि स्किलफुल था, दक्ष था या फिर निपुण था। या फिर आप किसी ऐसे व्यक्ति की बात कर लीजिए, एड्रॉयड शब्द से हमने निकाल लिया एंड्रॉयड, और किसी ऐसे व्यक्ति की बात कर लीजिए जो काफ़ी ज़्यादा एंड्रॉयड मोबाइल तेज़ी से चलाता हो, ठीक है। तो वो व्यक्ति क्या हो, क्या होगा, वो व्यक्ति उस काम में क्या होगा, एड्रॉयड होगा, यानी कि स्किलफुल होगा, दक्ष होगा या फिर निपुण होगा, ठीक है। तो एड्रॉयड यानी कि एंड्रॉयड, और वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से एंड्रॉयड मोबाइल चलाता है। क्यों? क्योंकि वो उस काम में क्या है, एड्रॉयड है, यानी कि स्किलफुल है, दक्ष है या फिर निपुण है। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ।
अगला वर्ड है अवर्जन। अवर्जन या फिर अवर्सन दोनों तरह से इसका प्रोनाउंसिएशन किया जा सकता है। अवर्जन या फिर अवर्सन, ये इंग्लिश यूके और इंग्लिश यूएस का डिफरेंस है। अवर्जन या फिर अवर्सन। अब इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग है डिसलाइक यानी कि घृणा करना, ठीक है। अवर्जन का मतलब है डिसलाइक यानी कि घृणा करना। अब देखिए इसकी ट्रिक बनाते हैं। Aversion sounds like version, aversion यानी कि वर्जन। और जब हमें अपने फ़ोन का वर्जन पसंद नहीं आता है तो हम लोग क्या करते हैं, अपने वर्जन को क्या करते हैं, अवर्जन करते हैं, यानी कि डिसलाइक करते हैं, घृणा करते हैं, ठीक है। तो अवर्जन शब्द से हमने निकाल लिया वर्जन, और जब हमें हमें अपने मोबाइल का वर्जन पसंद नहीं आता है तो हम लोग क्या करते हैं, अपने वर्जन को अवर्जन करते हैं, यानी कि डिसलाइक करते हैं, घृणा करते हैं। तो अवर्जन का मतलब है डिसलाइक करना, घृणा करना। Next word we have dearth. Dearth यह एक नाउन है, इसका मीनिंग है शॉर्टेज या फिर स्केसिटी, ठीक है, कमी। डर्थ का मतलब है स्केसिटी या फिर कमी। अब देखिए dearth sounds like death, dearth यानी कि डेथ, और इंडिया में जो डेथ रेट है वो क्या है, उसमें डर्थ है, यानी कि उसमें स्केसिटी है, कमी है, ठीक है। डर्थ शब्द से हमने निकाल लिया डेथ, और इंडिया में जो डेथ रेट है यानी कि मृत्यु दर है उसमें क्या है, जन्म दर के बजाय क्या है, डर्थ है, यानी कि शॉर्टेज है, स्केसिटी है, कमी है। तो डर्थ का मतलब होता है स्केसिटी यानी कि कमी। नेक्स्ट वर्ड स्क्रीम। स्क्रीम यह एक वर्ब है, इसका मीनिंग है क्राई यानी कि चिल्लाना, ठीक है। स्क्रीम का मतलब है चिल्लाना, और scream sounds like ice cream, scream यानी कि आइसक्रीम, और छोटे बच्चे आइसक्रीम खाने के लिए क्या करते हैं, स्क्रीम करते हैं, यानी कि चिल्लाते हैं, क्राई करते हैं, ठीक है। स्क्रीम शब्द से हमने निकाल लिया आइसक्रीम, और छोटे बच्चे अक्सर ऐसा करते हैं कि वो आइसक्रीम के लिए स्क्रीम करते हैं, यानी कि क्राई करते हैं, वो चिल्लाते हैं। तो स्क्रीम का मतलब है क्राई यानी कि चिल्लाना। अगला वर्ड है गैस्टली। गैस्टली यह एक एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग है हॉरिबल यानी कि डरावना, ठीक है। गैस्टली का मतलब है हॉरिबल यानी कि डरावना। अब देखिए इसकी ट्रिक बनाते हैं। गैस्टली यानी कि गोस्ट, गैस्टली यानी कि गोस्ट, और गोस्ट मतलब भूत, और गोस्ट जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वो गैस्टली होते हैं, यानी कि हॉरिबल होते हैं, डरावने होते हैं। तो गैस्टली शब्द से हमने निकाल लिया गोस्ट, और गोस्ट यानी कि भूत, और गोस्ट जो होते हैं वो गैस्टली होते हैं, यानी कि हॉरिबल होते हैं, डरावने होते हैं।
बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है फ्यूरोरी। फ्यूरोरी इसका मतलब है खामोशन यानी कि हंगामा या फिर हलचल। फ्यूरोरी का मतलब है खामोशन यानी कि हंगामा या फिर हलचल। अब देखिए फ्यूरोरी से हमें याद आता है फरार। फ्यूरोरी यानी कि फरार। और जब कोई अपराधी जेल से फरार हो जाता है, ठीक है, क्योंकि फ्यूरोरी शब्द से हमने निकाल लिया फरार। और जब कोई अपराधी जेल से फरार हो जाता है तो पुलिस में क्या मच जाता है? फ्यूरोरी मच जाता है, यानी कि खामोशन मच जाता है, हंगामा या फिर हलचल मच जाता है, ठीक है। फ्यूरोरी यानी कि फरार। और जब कोई अपराधी जेल से फरार हो जाता है तो क्या होता है? पुलिस में फ्यूरोरी मच जाता है, यानी कि खामोशन मच जाता है, हंगामा या फिर हलचल मच जाता है। तो फ्यूरोरी का मतलब है हंगामा या फिर हलचल। Next word we have chubby. Chubby यह एक एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग है, चबी का मीनिंग है रोटंड यानी कि मोटा, ठीक है। चबी का मतलब है मोटा। अब देखिए चबी यानी कि चुभी, चबी चुभी, ये हम लोगों का कीवर्ड है चुभी। चबी यानी कि चुभी। जब मैंने उसके जब मैंने उसको उसके सभी दोस्तों के सामने चबी कहा यानी कि मोटा कहा, तो ये बात उसको चुभी, ठीक है, ये बात उसको चुभी। तो चबी यानी कि चुभी। और जब मैंने उसे उसके सभी दोस्तों के सामने चबी कहा यानी कि रोटंड कहा, मोटा कहा, तो ये बात उसको चुभी, ठीक है। तो चबी का मतलब होता है मोटा। आज की वीडियो का लास्ट वर्ड है फटीग। फटीग यह एक नाउन है और इसका मीनिंग है वेरीनेस यानी कि थकान, ठीक है। फटीग का मतलब है वेरीनेस यानी कि थकान। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे। फटीग यानी कि फैट, फटीग यानी कि फैट। और फैट जो आदमी होता है यानी कि मोटा आदमी जो होता है वो पैदल चलने पर जल्दी ही क्या हो जाता है, उसमें फटीग आ जाती है यानी कि वेरीनेस आ जाती है, थकान आ जाती है, ठीक है। फटीग शब्द से हमने निकाल लिया फैट यानी कि मोटा। और जो व्यक्ति फैट होते हैं, मोटे होते हैं, वो पैदल चलने पर जल्दी ही क्या हो जाते हैं, वो उनमें फटीग आ जाता है यानी कि वेरीनेस आ जाता है, थकान आ जाता है। तो फटीग का मतलब है वेरीनेस यानी कि थकान। तो आज के यही थे दस वर्ड्स। चलिए एक छोटा सा टेस्ट लगाते हैं और चेक करते हैं हमें कितना कुछ इस वीडियो से सीखने को मिला और कितना कुछ याद रहा। तो टेस्ट का फर्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीम। स्क्रीम आपको मिलते हैं तीन सेकंड, अपना सही आंसर सेलेक्ट करें। स्क्रीम, अब देखिए स्क्रीम से हमें याद आता है आइसक्रीम। स्क्रीम यानी कि आइसक्रीम। और छोटे बच्चे अक्सर आइसक्रीम के लिए क्या करते हैं, स्क्रीम करते हैं यानी कि चिल्लाते हैं, क्राई करते हैं, ठीक है। तो स्क्रीम का मतलब है क्राई यानी कि चिल्लाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एड्रॉइट, एड्रॉइट अपना सही आंसर सेलेक्ट करें, एड्रॉइट। अब देखिए एड्रॉइट से हमें याद आता है एंड्रॉयड, एड्रॉइट यानी कि एंड्रॉयड, और वो बच्चा क्या था, एंड्रॉयड मोबाइल चलाने में एड्रॉइट था, यानी कि स्किलफुल था, उसमें दक्ष था, निपुण था, ठीक है। एड्रॉइट का मतलब है स्किलफुल, दक्ष या फिर निपुण। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।